और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना आलू मटर के द्वारा तैयार पुलाव, जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा, झटपट बनने वाली recipe है। कभी कुछ हल्का फुल्का खाने का मन किया तो आप इसको फटाफट बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत थोड़ी सामग्री के द्वारा ये बन के भी तैयार हो जाता है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं आलू मटर के द्वारा तैयार पुलाव। आज हम आलू मटर का पुलाव बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए सबसे पहले हमने चावल को भिगो के तैयार कर लेना है। दो कटोरी हमने चावल लिया, साबुत चावल लिया है। आप जो चावल यूज़ करते हो उसके द्वारा भी इसको बना के तैयार कर सकते हैं। अब इसको दो से तीन पानी से हमने अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लेना है। चावल को केवल 15 से 20 मिनट के लिए हम भिगो के रखते हैं और देखिए इस तरह चावल तैयार हो गए। इसको एक प्लेट की सहायता से ढक के रख देते हैं। एक medium size के आलू लिया है, जिसको छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लिया था। इसको पानी के अंदर डाल के रखते हैं। एक कटोरी हमने ताज़ी फ्रेश हरी मटर ली है, इसको भी हमने छील के तैयार कर लिया था। दो से तीन टेबल स्पून किशमिश अगर आप पसंद करते हो तो ज़रूर डालिएगा। इसके अंदर तीन से चार टेबल स्पून हमने काजू लिए हैं, दो हमने तेज़पत्ता लिया है, एक बड़ी इलायची तथा दो छोटी इलायची ली है। आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने जीरा लिया है, आठ से दस हमने काली मिर्च ली है, चार पीस हमने लौंग के लिए हैं और एक छोटा टुकड़ा हमने जावित्री का लिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट पुलाव का आता है। और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है। इन सारी सामग्री को हमने तैयार कर लिया। गैस पे हमने कढ़ाई रख दी। आज का हरी मटर और आलू के द्वारा तैयार पुलाव हम कढ़ाई के अंदर बना के तैयार करेंगे। और देखिए कढ़ाई गर्म हो गई, इसके अंदर दो टेबल स्पून हमने देसी घी डाल दिया। इसके अंदर हमने साबुत मसाले डाल देना है। गैस की फ्लेम को लो कर देते हैं। लो फ्लेम पे सबसे पहले इसके अंदर हमने काली मिर्च डाल दी। इसके बाद इसके अंदर लौंग, जावित्री और साथ ही साथ दालचीनी डाल दिया। इसके बाद दो हमने तेज पत्ते डाल दिए, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और साथ ही साथ जीरा डाल दिया। इन सारी सामग्री को डालने के बाद एक मिनट तक इसको चला लेते, जिससे इसका फ्लेवर अच्छी तरह से घी के अंदर आ जाए। और इसको करने के बाद अब इसके अंदर इसके अंदर जो दो टुकड़े वाले काजू इसको डाल देते, डाल के एक से दो मिनट तक इसको भून के तैयार कर लेना। आलू के टुकड़ों के इसके अंदर डाल देते, चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट तक इन मसालों के साथ हमने भून लेना। साबुत मसाले के द्वारा मटर आलू का पुलाव बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। अगर आप पसंद करते हो तो पिसा मसाला मिला लीजिए। हमने केवल इसके अंदर साबुत मसाले ही मिलाए हैं। अब इसके अंदर हमने दो से तीन हरी मिर्च लंबाई में काटी, साथ ही साथ अदरक भी लंबाई में काट के रखी, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं और इसके साथ चलाते हुए लगभग एक मिनट तक इनको भून लेते हैं। हमने चावल को भिगो के रखा तो उसके पूरे पानी को निकाल देते हैं और सिर्फ चावल इसके अंदर डाल के चावल के साथ इन मसालों को करीब दो से तीन मिनट तक चलाते हुए हमने भून के तैयार कर लेना है। और इस तरह देखिए चावल मसाले और आलू के साथ भून के तैयार हो गया। अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार हमने एक टेबलस्पून नमक डाल दिया है।
इसको नमक को डालने के बाद इसको मिला लेते हैं। इसके अंदर हमने दो से तीन टेबल स्पून जो किशमिश ली है, पूरी किशमिश को इसके अंदर डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छा इस पुलाव का स्वाद आता है। साथ ही साथ इसके अंदर जो हमने मटर ली एक कटोरी, उसे भी इसके अंदर डाल देते हैं। हरी मटर को चावल के साथ करीब एक से दो मिनट तक हमने भून के तैयार कर लेना है। सारे मसालों के साथ ही चावल भून के तैयार हो गया है। अब इसके अंदर हमने पानी को डाल देना है। दो कटोरी हमने चावल लिया था, जिस कटोरी से हमने चावल लिया था उसी कटोरी से इसके अंदर पानी डाल देते हैं। और इस तरह दो कटोरी चावल में हमने चार कटोरी पानी को डाल दिया। गैस की फ्लेम को अपने हाई रखना, हाई फ्लेम पे इसमें उबाल आने तक हमने पका के तैयार कर लेना है। इसको हमने ढक देना है और इस तरह ढक के रखे हुए लगभग तीन मिनट हो गए, इसके अंदर उबाल आ गया। फ्लेम को लो कर देते, इसको एक बार चला देते, दोबारा से इसको ढक देना है, ढक के इसको पका लेना है और एक दो बार इसको चेक कर लेते पर चलाते नहीं, बार बार चावल को हमने चलाना नहीं है। और इस तरह देखिए पक के तैयार हो रहा है और हमने रायते की तैयारी कर लेनी है। एक हमने बोल ले लिया, उसके अंदर 200 ग्राम हमने दही डाल दिया, अंदर दो टेबल स्पून हमने पालक डाल दी, साथ ही साथ इसके अंदर आधा टेबल स्पून काला नमक डाल दिया। आप अपने स्वाद के अनुसार कोई भी नमक यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ दो पिंच इसके अंदर हमने काली मिर्च डाल दी, आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने रायता मसाला डाल दिया। इसका लिंक पहले हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स तथा आई बटन पे दिया, वहां से आप इस मसाले को देख सकते हैं। अब इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। इसके तड़के के लिए हमने चौथाई टेबल स्पून जीरा लिया है, चौथाई टेबल स्पून सरसों के दाने लिए, तीन से चार कढ़ी पत्ता था उसको दो टुकड़े में तोड़ के तैयार कर लिया। साथ ही साथ एक हमने हरी मिर्च ली, आप लाल मिर्च के द्वारा भी तड़का लगा के तैयार कर सकते हैं। और इस तरह देखिए तड़का बन के तैयार हो गए। पूरे तड़के को रायते के अंदर मिला देते हैं। इस तरह देखिए matar pulao भी बन के तैयार हो गए। इसको एक बार चला देते हैं। बहुत ही टेस्टी लगने वाली recipe है। आप चावल को या पुलाव को कभी बनाइए तो हमेशा साइड से उसको चला के मिला लीजिए। और इस तरह देखिए एकदम बिखरे बिखरे दाने वाली चावल, इसमें हमने कोई बासमती राइस का उपयोग नहीं किया है, ये वैसे ही साबुत चावल है जिनके द्वारा आज का matar pulao हमने बना के तैयार किया। इसको हमने पाँच मिनट के लिए ढक के ऐसे ही छोड़ देना है और पूरे matar pulao को बनाने में लगभग अट्ठारह से बीस मिनट का समय लगा है। इसके अंदर और किसी मसाले का उपयोग हमने नहीं किया, जो भी मसाले हमने इसके अंदर साबुत किए। अगर आप पसंद करते हो तो धनिया, लाल मिर्च पाउडर या बिरयानी मसाला वगैरह डाल सकते हैं। आप इस matar pulao को किसी भी रायते के साथ खाने में शामिल कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगने वाली recipe, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर किसी में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर recipe अच्छी लगे दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें। मुझे कमेंट करके बताएं इस तरह आपने मटर आलू का पुलाव बनाया तो आपको कैसा लगा। matar pulao को एकदम से फ्रेश दही के साथ खाइए या फिर किसी रायते के साथ, पापड़ या अचार के साथ भी इसको खाना पसंद करें। बहुत ही टेस्टी लगने वाली recipe है। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ही वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई recipe के साथ। shweta paak kala, बाय दोस्तों एंड टेक केयर।